हलो दोस्तो मैं हुश अगर और आप देख्रों टिक फड़ी यूट्यूब चानल सो दोस्तो इस वीडियो में मैं बताने बाला हूँ के लास्ट मोडिफाइड डेट आप अपना वर्ट्प्रेस पोस्ट में कैसे डिस्प्ले करा सकते हो सो विदाउट फादर वेस्टीं यूट्राइम लेट्स के सबस्तो इस वीडियो में मैं दो मेथद शेयर करने वाला हूँ एक फ़र्स मेथड में एक कोट्ट प्रोवाइड करने वाला हूँ फफ्र प्लागिण के मदद से दिखाने वाला हूँ सो चलिए first method को देख लेते हैं so first method को अब अपना WordPress website में implement करने के लिए आपको direct description पे link मिलेगा उससे आप इस post में आ जाएंगे मेरा इस site पे आ जाएंगे so यहाँ पे देख सकते है first method method one show last modified date using php code so यहाँ पे आपको first step में देख सकते है php code का downloading option दिया हुआ है so download यहाँ पे आके download php code पे click कर देना है उसके बाद यहाँ पे download options पे click कर देना है इससे क्या होगा एक php code download हो जाएगा जिसको आपको notepad में open कर लेना है so copy कर लेना है total code को आपको copy कर लेना है okay code को copy करने के बाद आप अपरे इस website को open कर लेना है उसके बाद यहाँ पे appearance में जाना है उसके बाद theme file editor में जाना है इसके बाद theme functions पे click कर देना है जैसे कि आप देख सकते हो यहाँ पे function.php जो है यहाँ पे click कर देना है इसके बाद एकदम इस जो यह function.php जो file है इसका एकदम ending पे आना है तो आपको just यहाँ पे paste कर देना है उसके बाद आपको update file पे click कर देना होगा so update file पे click करने के बाद आप कोई भी post को open कर लीजिए जैसे कि मैं इस post को open कर लेए edit करने के बाद यहाँ पे अगर कुछ भी post में modify करना है तो कर लीजिए करने के बाद just हमाई demo के लिए इसको update कर देता हूँ तो आजकर date show करेगा यहाँ पे मतलब इसको update कर देता हूँ so update हो चुका है आप देखेंगे किस date को यहाँ पर show हो रहा है कौन सा date show हो रहा है जैसे कि देख सकते हो जूलाई फ़र्स्ट तो आजकर ही date यह शू कर रहा है तो जिस date में आप modify करेंगे उसी date यहाँ पर कोही डेट यहां पर शो होगा तो ऐसे मतलब इसका बेनिफिट से ही है कि अगर आप ऐसा इंप्लीमेंट करते हो तो क्या होगा कि आपका जो CTR होगा वेबसाइट का अच्छा खासा इंप्रूब्मेंट देखने कि CTR इंप्रूब होगा तो आपका साच इंजिन रैंकिंग भ अगर कोडिंग में दिक्कत आ रहा है तभी अप इस मेथट को यूज करना और सेकेंड मेथड में जो है प्लागिन के मदद से आप कर सकते हो डबलूपी लास्ट मॉडिफाइड इंफो प्लागिन डाउनलोड कर लो और यहां पर कैसे मतलब आप उस प्लागिन को सेट अप कर सकते हो पूरा टुटोरियल हम बना के रखा है आप लोग आके चेक आउट कर सकते हो और इसको सेट अप करके आप अपना वर्टप्रेस वेबसाइड में लास्ट मॉडिफाइड डेट शो करा सकते हो अगर आपको प्लागिन सेट अप में दिक्कत आ रहा है तो कॉमेंट करके बता सकते हो मैं उसके लिए सेपारेड वीडियो बना दूँगा अगर पसंद आया है तो वीडियो को लाइक करिए अपने दोस्तों के शेयर करिया और टेक फडिव चैनल को सब्सक्राइब करना मत बुलना सो दोस्तों इस वीडियो में इतना ही मिलते हैं और वीडियो के साथ तिल दन आप ग्रीड दे बाइ और टेक्या